Hello and welcome friends, जी हाँ दोस्तों आपने Excel में तो बहुत सीखा होगा round कराना लेकिन MS Access में आपने round कराना नहीं सीखा होगा तो आए MS Access में भी round कराना हम सीख लेते हैं, हम MS Access में round का formula कैसे use कर पाएंगे, यहाँ पे हम देखेंगे तो आईए इसको देख लेते हैं एक बार कैसे हम इसको राउंड कराएंगे पहले मैं आपको आंकड़े दिखा देता हूँ जो हमारे पास डिटेल में मौझूद हैं जैसे देखिए यह पॉइंट में है देखिए पॉइंट फॉर फॉर एक हजार दोसो चोंतिस दसमलो चार रुपए सरसाथ अजार आठ सो निन्यानबे दसमलो चे जुरो रुपए तो यह जो लिखा हुआ है न यह पॉइंट में लिखा हुआ है इसको हमें राउंड कराना है कैसे राउंड करा पाएंगे आए देखते हैं यहां पर मैं लिखूंगा आर ओ यू एंड राउंड ठीक है कोलन लगाएंगे अब कैसे आगे क्या करना है इस प्रोसीजर को आप बहुत ही ध्यान से देखिए क्योंकि अगर यह प्रोसीजर का जराभी थोड़ा सा भी अगर मिस्टेक अगर आप इसमें कर देंगे तो यह ठीक से आप इसको आर ओ यू एंड यह लिख दिया हमने राउंड और राउंड लिखने के बाद आपको क्या करना है वो बहुत ध्यान से समझीएगा राउंड लिखने के बाद आपको लगाना है कि स्मॉल ब्रैकेट लगा दिया हमने अब क्या करना है इसके बाद लगाना है स्क्वार ब्रै को close उसके बाद आप करिए यहां पर कॉमा दे के zero जैसे आप एक्सल में वी लुक अपका फॉर्मूला लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही इसके बाद small bracket को करना है close और अब हमें क्या करना है इसको करना है run आएए देखते हैं कि run करने पर यह क्या होगा वाउ यहां पर देखिए यह 1234.44 यह लिखा हुआ है इसको उसने उठा के क्या कर दिया 1234 बना दिया यानी 1234 बना दिया ठीक है यहां पर लिखा है 66,000 यानी 67,899.60 तो यह 0.60 है 0.5 या 5.0 से अधिक होगा तो इसको आगे बढ़ा देगा यह यानी 899 को इसने कर दिया 900 आईए कुछ और टाइप कर के देखते हैं क्या होता है यहां पर फाइप अब यहां पर मैंने लिखा 0.49 तो फॉर नाइन को ये क्या करेगा पीछे बढ़ा देगा एक मिनट पांसो दसमलो चार नो यहां पर चार नो लिखा है मैं पर इंटर करेंगे हम तो यह देखिए यह 500 हो गया यह चार नो हट ग तो यह बन जाएगा 500 आप देखिए यहाँ पर 50 हो गया तो यह 500 इसने बना दिया इसको आप देख सकते हैं इसको तो आयोप की यह बात समझ में आ रही होगी कि round formula हमें use कैसे करना मैं आपको formula एक बार और दिखा देता हूँ ताकि आपको ठीक से समझ में आए कि इसको round कराना कैसे है ठीक है मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ यहाँ से तो आपको ठीक प्रकार से और भी अच्छे से दिखाई देगा यहाँ पर देखिए आप यह formula मैंने लगा रखा है आप इसको अच्छे से देखिए और इसके बाद इसको ok करेंगे हम और ok करने बाद run to मैंन कर सकते हैं excel में तो आपने लगाया होगा लेकिन access में नहीं लगाया होगा तो इसको आप अच्छे से समझिए और वीडियो अच्छे लगे तो इसको शेयर कीजिए लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फर वाचिंग इस वीडियो